नमस्कार, मैं हितेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं SABKI KHABAR tv। विधानसभा चुनाव की सरगर्मी बहुत तेज हो चुकी है और जो हरियाणा के अंदर जो है लगातार हर हलके के अंदर घमासान जारी है। हम बैठे हैं झज्जर के अंदर और झज्जर के अंदर लगातार हम आपको खास मुलाकात कराते रहते हैं। आज भी हमारे साथ एक खास शख्सियत हैं जिस पे चुनाव पे चर्चा करेंगे। ये खास शख्सियत जो है, मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगा अगर इनके बारे में, तो ये जो हैं अपने झज्जर हलके और आसपास के सत्रह हलकों के अंदर किसान, मजदूर और गरीब मसीहा के नाम से जाने जाते हैं। कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी गरीबों को होती है तो हमेशा यमन गुड्डा, यमन गुड्डा खड़े रहते हैं पूरी अपनी यूथ आर्मी के साथ। यूथ आर्मी चीफ है हमारे साथ यमन गुड्डा। आइए बात करते हैं और जानते हैं क्या हालात हैं, क्या स्थिति है चुनाव को लेकर। यमन भाई, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
भाई बहुत बहुत धन्यवाद आपका और आपके चैनल के सभी दर्शकों को मेरी तरफ से नमस्कार।
धन्यवाद यमन भाई। यमन भाई, घमासान जारी है विधानसभा चुनाव का और आप लगातार जो है इसके ऊपर छाए हुए हैं, आपका बयान आता रहता है और सरगर्मी तेज हो जाती है आपका बयान जब आता है तो। आज जो है हम थोड़ा सा झज्जर हलके के बारे में बात करते हैं। झज्जर की स्थिति क्या लग रही है, क्या स्थिति है, क्या लग रहा है आपको कि यहाँ से कौन बाजी मारने वाला है और किस अपने किन नीतियों की वजह से बाजी मारने वाला है?
देखिए हितेंद्र भाई, कुछ भी हो यूथ आर्मी का एक बड़ा योगदान होगा।
जी।
चाहे यूथ आर्मी किसी को 25 तारीख को समर्थन करेगी या 22 को करे, 21 को करे, जब भी समर्थन होगा तो झज्जर में बड़े बदलाव की तरफ जाएगा मामला।
हम्म। तो यूथ
और बदलाव का मतलब आप समझते हो, ये मान के चलिए अब की बार मैंने बता देता हूँ और जनता से अपील भी करता हूँ कि भाई हुड्डा साहब यहाँ पर आते हैं और दीपेंद्र हुड्डा जी आते हैं और झोली फैलाकर गीता भुक्कल जी के लिए वोट मांगते हैं।
जी।
तो भाई दीपेंद्र हुड्डा जी से मेरा सीधा सवाल है, आप झोली फैलाकर वोट तो मांग लेते हैं और ये जनता दे भी देती है, क्योंकि आपकी भोली सूरत को देखकर ये जनता पागल हो जाती है और वो आपको वोट डाल देते हैं। लेकिन आपने कभी गीता भुक्कल जी को फ़ोन मिलाकर ये बोला कि भाई गीता भुक्कल जी आप झज्जर में कुछ काम भी कराओ, आप वोट तो झोली फैलाकर मांग लेते हो तो काम भी कराने के लिए तो बोलो उनको।
आपके टारगेट पे हमेशा गीता भुक्कल होती हैं, लगातार तीन बार यहाँ से विधायक रह चुकी हैं और उनका जो, क्योंकि देखो हरियाणा के अंदर अगर आज की स्थिति देखें तो हरियाणा और खासकर झज्जर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो ये जो है गु-, हुड्डा साहब का गढ़ माना गया है और अभी भी जो विधानसभा चुनाव की स्थिति लग रही है वो एक तरह से कांग्रेस की मतलब एक पॉजिटिव वो स्थिति लग रही है। लेकिन, लेकिन, लेकिन गीता भुक्कल टारगेट क्यों रहती है, क्या वजह है?
तोड़ेंगे भाई साहब गढ़ को, बात तो सुनो हितेंद्र भाई, बात तो सुनो, तोड़ेंगे इस गढ़ को जल्दी। और मैं तो ये कह तो रहा हूं आपको भाई, ये जनता, ये झज्जर की जनता को समझना पड़ेगा, बेरी जनता को समझना पड़ेगा, बादली जनता को भी ये समझना पड़ेगा कि आपको अगर वोट डालनी है ना तो आप वोट डालो एक अपने कैंडिडेट को देखकर। अगर आपको लग रहा है कि कुलदीप वत्स सही है तो आप वोट डालो, आपको लग रहा है गीता भुक्कल सही है तो वोट डालो। लेकिन मैं तो कहता हूं गीता भुक्कल जी ने तो काम ही नहीं कराया। अगर हुड्डा साहब आप वोट मांगने आ रहे हो तो आप, आप जब विधायक बन जाती है तो आप उनको ये बोलने क्यों नहीं आ रहे कि आप काम भी तो कराओ। शिक्षा मंत्री रही, क्या दिया शिक्षा में उन्होंने झज्जर को बताओ।
तो आपके हिसाब से, यमन गुड्डा के हिसाब से कौन सा ऐसा सच्चा, ऐसा अच्छा उम्मीदवार है जो काम कराएगा और यमन गुड्डा जो है उसकी तरफ अपनी एक सिंपथी वाली नजर देख रहे हैं कि
भाई देखो, मैं तो एक ही चीज बता रहा हूं कि भाई वो लोग बताएं माइक पर आकर मीडिया के सामने कि भाई हम देखिए दूसरों के कप्तान बीरधाना जी की बताता हूं, दो साल से चेयरमैन है, लेकिन वो ये तो बताए उन्होंने दो साल में किया क्या, और वो अगर एमएल, एमएलए बनेंगे तो ऐसा क्या करेंगे जो गीता भुक्कल ने नहीं किया।
जी।
भाई कप्तान बीरधाना जी ये बता दे, या सिर्फ गीता भुक्कल की बुराई गिना के एमएलए बनना चाह रहे हैं। तो भाई देखिए हमारा सवाल है कप्तान बीरधाना जी से, अगर आपको झज्जर से एमएलए बनना है तो आप ये बताएं हम आपको एमएलए क्यों बनाएं, आपके अंदर ऐसी क्या खूबी है जो हम आपको एमएलए बनाएं। आपने दो साल में चेयरमैन बनकर ऐसा क्या किया जो हम आपको आज एमएलए बन-, बनाने की सोचेंगे। एक चेयरमैन की पावर होती है, विधायक से ज्यादा पावर होती है। और भाई अगर वो बताएंगे, अगर वो यहाँ पर हमारे पास बैठकर जनता के, जनता को आश्वासन देंगे कि भाई जनता, हम जनता के लिए लड़ेंगे और यूथ आर्मी की टीम को आश्वासन देंगे, तो हम उनके समर्थन में आने के लिए तैयार हैं।
तो कप्तान जी अगर जिला अध्यक्ष रहे हैं और चेयरमैन रहे हैं तो वो आप ये चाहते हो कि वो अपने काम जो उन्होंने कराए हैं, वो अगर वो उन चीज़ों को साबित करते हैं या उन चीज़ों के बारे में बताते हैं कि ये ये काम आए हैं, तो यमन गुड्डा क्या उनके साथ होंगे?
चलो आप वो साबित करें। देखो देखो हमने उनका एमएलए बनने के बाद उनका कार्यकाल नहीं देखा, वो साबित मत करो, वो यहाँ के बताए मीडिया के सामने हमारे पास बैठकर कि भाई अगर यूथ आर्मी हमारे को समर्थन करेगी जो हमारी मांगे हैं, हमारी मांग, हमारी मांग बताऊं, मैं आपको बताता हूं क्या मांगे हैं। जब भी किसी बहन बेटी के साथ अत्याचार होगा, जब भी किसी किसान मजदूर पर के साथ अत्याचार होगा, जब भी युवाओं के अधिकार उनसे छीने जाएंगे, तो वो अगर जरूरत पड़ी तो रिजाइन देने के लिए भी तैयार होने चाहिए, जब हम उनके लिए लड़ाई लड़ने के लिए तैयार हैं।
तो मौजूदा विधायक क्या जिस तरीके से आप आरोप लगा रहे हो कि भाई गरीब के लिए, किसान के लिए, युवाओं के लिए, तो क्या मौजूदा विधायक या कांग्रेस पार्टी ने या मौजूदा विधायक ने किसी तरह का कोई सपोर्ट नहीं किया, या आप जब भी गए उनके सामने तो किसी तरह का आपको सपोर्ट नहीं मिला उनसे?
मैं तो ये बताता हूँ, मैंने लगभग मैं सत्रह साल का था जब से आंदोलन कर रहा हूँ और आज चौबीस साल उम्र होगी। तो आज तक तो मैंने इनको कहीं किसी, जब भी किसी के लिए लड़ाई लड़ते हुए नहीं देखा, किसी बहन बेटियों के लिए, किसान मजदूर के लिए, युवाओं के हक और अधिकार के लिए, रोजगार के लिए, कभी मैंने उनको लड़ते हुए नहीं देखा कभी, और यहाँ के किसी विधायक को लड़ते हुए नहीं देखा।
तो फिर भी ये तो ये तो बताए कि हम उनको वोट क्यों करें झज्जर की। और झज्जर की जनता, मैं तो रिक्वेस्ट करता हूं भाई हाथ जोड़कर आपसे कि आप इस चीज को समझो, आप किसी हुड्डा, दीपेंद्र हुड्डा के आने से, किसी भूपेंद्र हुड्डा के आने से वोट मत डालो, आप उसको वोट डालो जो आपके यहाँ पर रहकर आपका नेता बनना है, जिसको जो आपके आपकी वोट डालने से विधायक बनेगा, क्या वो आपके काम कराएगा या नहीं कराएगा, ये सोचकर वोट डालो।
वो बात ठीक है आपकी यमन भाई कि ये सोच
देखिए दीपेंद्र हुड्डा जी को वोट डाल ली क्योंकि वो खुद थे और वो अगर बने हैं तो वो काम कराएंगे। झज्जर की जनता, झज्जर की जनता का ये पूरा विश्वास है, झज्जर की जनता का ये पूरा विश्वास है कि दीपेंद्र हुड्डा जी का बनेंगे तो काम कराएंगे। लेकिन ये बताओ कि क्या झज्जर की जनता को ये विश्वास है कि दीपेंद्र हुड्डा जी के कहने से हम गीता भुक्कल को विधायक बनाएंगे तो वो भी काम कराएगी? और देखा है पंद्रह साल देख लिया, नहीं कराएंगे।
दीपेंद्र हुड्डा भी तो तभी ताकतवर होंगे या भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी तो तभी ताकतवर होंगे ना जब उनको यहां से अगर सीट मिलेगी और वो मुख्यमंत्री बनेंगे तभी तो वो काम कराएंगे।
वो बने तो थे, जब शिक्षा मंत्री भी तो थी, तब क्या कराया ये तो बता दो। और हुड्डा साहब ने यहाँ ऐसा क्या करवाया झज्जर में आकर, गीता भुक्कल शिक्षा मंत्री थी, उनको बोलकर ऐसा क्या करवाया जिसकी वजह से हम उनको वोट डालें।
तो मतलब आपका मानना यह है कि 2014 से पहले जब कांग्रेस पार्टी की सरकार थी तो उस सरकार में भी कोई काम नहीं।
और अकेली अकेली कांग्रेस के लिए नहीं, अकेली गीता भुक्कल के लिए नहीं, ये कप्तान बीरधाना जी से भी सवाल है सीधा। और कप्तान बीरधाना जी पहले तो ये बताए हम उनको वोट क्यों डालें, कप्तान बीरधाना जी ये बताए हम उनका समर्थन क्यों करें, कप्तान बीरधाना जी ये बताए उनके लिए युवा रोड पर क्यों घूमे वोट मांगते हुए, उन्होंने दो साल में ऐसा क्या किया जो विधायक बनकर करने वाले हैं।
तो वो तो हर हर उम्मीदवार अपना एक मैनिफेस्टो जारी करता है कि भाई मैं ये काम कराऊंगा, तो वो उन चीजों का सवाल तो
पहले दो साल का तो बताओ, दो साल में चेयरमैन एक विधायक ज्यादा पावर में होता है, दो साल में क्या किया?
हम्म, तो दो साल का जो ब्यौरा है वो अगर आपको देते हैं या आपसे बात कर,
और कुछ ऐसा कुछ ऐसा ऐसा हाँ, अगर ये लोग बोलते हैं कि मेरे पल्ले पचास, मैं चाहे पचास वोट हो, सौ वोट हो, मेरे मेरे और पच, वोटों तो कोई मैटर ही नहीं है। यमन गुड्डा में इतना पावर है, कोई अनजान नाम नहीं है, अनजान चेहरा नहीं है। जब उनके लिए घूमेंगे ना गाँव में तो अपील तो कर सकते हैं, लेकिन वो ये ये विश्वास दिलाए कि वो जनता के लिए लड़ सकते हैं।
तो सीधे तौर पर यमन गुड्डा जो है वो ये चाहते हैं कि अगर वो अपनी जो काम है चेयर,
नहीं अकेले, और ये ये अकेले कप्तान बीरधाना जी के लिए भी नहीं है, ये हर कैंडिडेट के लिए है।
ये किसी भी उम्मीदवार के, हर कैंडिडेट के लिए आप कहना चाह रहे हो, तो जिस तरीके से मतलब अगर वो हम्म जी
और एक चीज और भी बता देता हूँ, जो ये नए नए कैंडिडेट आते हैं, हमें उम्मीद थी काफ़ी लोगों से कि यूथ है, हम उनकी मदद भी करते कि भाई यूथ है और झज्जर के लिए कुछ बदलाव कर सकते हैं, और वो लोग बाद में सेटलमेंट कर जाते हैं।
हम्म, आपका इशारा संजीत कबलाना पे
देखिए अकेले संजीत कबलाना पे भी नहीं, संजीत कबलाना पे है लेकिन अकेले संजीत कबलाना पे नहीं, जितने भी हरियाणा में आसपास थे ये ऐसे नेता थे,
देखो संजीत कबलाना तो सर कांग्रेस पार्टी के ही एक जुझारू कार्यकर्ता थे और कांग्रेस पार्टी से
लेकिन लेकिन वो हमें लेकिन वो हमें अच्छे लगते थे जब सच्चाई बोलते थे।
हम्म, तो अब आ, आ, आपकी नजरों से मतलब ओझल हो गए हैं वो।
देखिए मेरी पूरी बात तो सुनिए, हमें वो अच्छे लगते थे जब वो सच्चाई बोलते थे, जब वो गीता भुक्कल जी की बुराइयां गिनवाते थे, जब वो गीता भुक्कल जी असली चेहरा जनता के बीच में लेके जाते थे। जब अगर उन, उन्होंने इतनी सच्चाई जनता को बता दी है, उन्होंने ये बता दिया है कि गीता भुक्कल ठीक नहीं है, तो अब क्या वो गीता भुक्कल की वोट मांगते हुए अच्छे लगेंगे?
ये बताइए।
ऐसा ऐसा आपको फील हो रहा है?
और नहीं तो फिर वो बताए आकर गीता भुक्कल जी को साइड में बिठाकर आश्वासन दिलवाए कि गीता भुक्कल जी ने जो पहले नहीं किया वो अब करेंगी।
हम्म। हम्म। अच्छा।
पहली बात तो देखिए कद वहां तक होना चाहिए कि गीता भुक्कल जी को साइड में बिठाने का दम होना चाहिए।
दम होना चाहिए। तो मतलब आपको लग रहा है कि गीता भुक्कल जो है वो एक सही उम्मीदवार नहीं है आपके हिसाब से, आप जिस तरीके से लगातार उनके खिलाफ जो आपने पूरी तरीके से मोर्चा खोल रखा है, मोर्चा खोल रखा है, तो
आप झज्जर का झज्जर का झज्जर का माहौल आप बता रहा है। देखो मैंने तो क्या मोर्चा खोला है बताओ, अपने कार्यकर्ताओं की मीटिंग ली है, यात्रा करी है, मैंने तो किसी खिलाफत में यात्रा नहीं करी।
नहीं, लगातार आपके जो जिस तरीके से बयान आते हैं,
जनता से जनता से जनता से मांग की है यात्रा में, अपने कार्यक्रमों में जनता से एक ही मांग की है कि वोट डालने से पहले सोच कर देखो। अपने हैशटैग के तहत हम तो जनता से अपील कर रहे हैं कि वोट डालो और सोच कर डालो, बस। हमने किसी का
फिर भी फिर फिर भी यमन भाई, हमने लगातार जो आपके इंटरव्यू सुने हैं, आ, आप एक तरह से सवालों के घेरे में भी रहते हैं, लगातार आप टारगेट जो गीता भुक्कल को ही करते हैं मेनली, हमने तो देखा है।
नहीं, एक टारगेट और करते हैं, रुको अभी। एक एक बादली में एक सेटलमेंट हुई, सेटल कर लिया गया।
हम्म।
जिस आदमी के पास सक्षम था ही नहीं जो फाइनेंशियल, जब वो पर्चा उठाने आता है तो बढ़िया पचास साठ लाख रुपए की गाड़ी होती है, दस दस पंद्रह पंद्रह बाउंसर होते हैं, छः छः सात सात फुट के। तो भाई पहले भी बहुजन समाज पार्टी का कार्यकर्ता उसको कैंडिडेट को सेटल किया गया था। आज इनेलो और बसपा के जो संयुक्त संयुक्त कैंडिडेट था उसको सेटलमेंट कर लिया कर लिया गया। तो देखिए ये जो गंदी राजनीति कर रहे हैं, लड़ाई लड़नी है दम से लड़ो, ताकत से लड़ो अपनी से, किसी और के कैंडिडेट को सेटल करके क्यों लड़ रहे हो
ये सेटलमेंट तो देखो यमन भाई, ये हमारे से छुपी हुई नहीं है, ये तो पहले भी होती आई है और अब भी किसी तरीके से नाराज हो जाता है कोई उम्मीदवार या कोई नेता तो पार्टी तो उसको मनाने की कोशिश करती है ना, तो इसमें
भाई? उनका नेता वो तो नेता था ही नहीं जो बंदा था, एक छोटा सा कार्यकर्ता था बहुजन समाज पार्टी का, लेकिन उसको सेटल करना, उसको डराना, उसको लालच देना, और पहले भी ऐसा ही हुआ था लोकसभा में भी उसको खत देखिए इनेलो और बसपा के कैंडिडेट से खतरा किसको है सबको पता है, और बसपा के कैंडिडेट से खतरा किसका है वो वो भी सबको पता है, नाम मैं ले नहीं रहा।
तो अंतिम तौर पर यमन हुड्डा चाहते हैं, यमन हुड्डा जो कि सत्रह जिलों के, सॉरी माफ़ी चाहता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ, माफ़ी चाहता हूँ, यमन गुड्डा जी जो चाहते हैं कि वो सीधे तौर पर ये चाहते हैं कि अगर कोई भी उम्मीदवार जो है आके ये बोलता है कि मैं गरीबों के लिए काम करूंगा,
यमन हुड्डा भाई मैं बताता हूँ क्या, देखिए मैं बताता हूँ, आप आप सीधा मेरे से पूछो मैं क्या चाहता हूँ, बदलाव चाहता हूँ मैं, और बदलाव के तहत एक ऐसा नेता जनता को मिले हर जगह पर जो जनता के लिए लड़ाई लड़े, जो जनता के लिए जब भी आंदोलन हो तो जनता के लिए सोचे, ना कि अपने लिए सोचे।
ऐसा चाहते हो आप, तो आपका जो है, जो भी झज्जर हलके की जनता आपको देख रही है, आपका उनकी तरफ से डायरेक्ट रूप से क्या मैसेज जाता है कि किस तरीके से वोट करें आने वाली पाँच तारीख को?
सोच कर देखो, सोच कर देखो, मैं नहीं कहता कि आप गीता भुक्कल मत करो, अगर आपके लिए कुछ किया है, आपको ऐसा लग रहा है, लेकिन मैं ये जरूर चाहता हूं कि आप दीपेंद्र हुड्डा और भूपेंद्र हुड्डा के, के कहने से वोट मत करना। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि गीता भुक्कल जी ने आपके लिए काम किया है तो आप वोट कीजिए, और आपको ऐसा लग रहा है कि हम आपको गुमराह किया गया हमेशा, तो आप उनको वोट मत करना, मत करना। और मैं ये भी नहीं कहता कि आप कप्तान बीरधाना को वोट करना, आपको बहुत सारे कैंडिडेट हैं, आपको जो सही लगे।
तो यमन गुड्डा किधर जाएंगे कि नहीं जाएंगे, ये स्थिति असमंजस की बनी रहेगी।
बिल्कुल बिल्कुल। और देखिए जिस दिन हम जाएंगे उस दिन दिखेगा बदलाव, और देखिए ताकत दिखाएंगे। अगर हम किसी के, अगर हम, अगर हम किसी के साइड गए तो जिस दिन हम किसी का समर्थन करेंगे तो पांच दिन में झज्जर का माहौल बदल देंगे, ये हमारी गारंटी है।
कब तक, कब तक दर्शकों को इंतजार करना पड़ेगा? नहीं, बिल्कुल युवा जो है खासकर अच्छा, एक अच्छी संख्या में युवा आपसे जुड़ा हुआ है और सत्रह जिलों का युवा आपसे जुड़ा हुआ है, तो झज्जर का भी काफी युवा आपके साथ है।
देखिए पूरी तैयारी है भाई साहब, पूरी भाई साहब पूरी तैयारी है, कार्यकर्ता मीटिंग ले चुके हैं, रोज मीटिंगें चल रही है, तो तैयारी पूरी है बिल्कुल, बस सही नेता की तलाश है
पूरी तैयारी है, सही नेता की तलाश है और सही नेता के यमन गुड्डा के पास आने की तलाश है।
बिल्कुल। हाँ, वोट उनको चाहिए, वो आए चलकर, हम नहीं जाएंगे किसी के पास।
हम नहीं जाएंगे। चलो, बहुत बहुत धन्यवाद यमन भाई हमसे बात करने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई।
और ये जो आपका मैसेज है ये हम बिल्कुल हमारे, अ, चैनल के जरिए उम्मीदवारों तक पहुंच जाएगा।
देखिए चलाओगे तो हम आपको एक अच्छा पत्रकार मानते हैं, हाँ, नहीं चलाओगे तो फिर हम देखिए काफ़ी पत्रकार ऐसे भी हैं जो एक ने पहले इंटरव्यू लेने से पहले ये बता देते हैं कि इस पत्र इस नेता का नाम नहीं लेना, लेकिन यमन गुड्डा की आवाज़ जो है बुलंद आवाज़ है, किसी नेता से नहीं दबती।
नहीं, बिल्कुल चलाएंगे, क्यों नहीं, हम वो पत्रकार नहीं है। नहीं, बिल्कुल आपने सही कहा, लेकिन हम वो पत्रकार नहीं है यमन भाई की आपने जो बात बोली है हम जनता को ना दिखाएं।
बिल्कुल देखिए आप एक निडर पत्रकार हैं, मैं मानता हूं। फिर आप एक बिना किसी के साथ मतलब सबके लिए सब बिना पक्षपात किए सबकी आवाज़ उठाने वाले।
पक्षपात, पक्षपात बिल्कुल बिना पक्षपात
देखिए हम तो गरीबों की आवाज़ उठाते हैं, हम जो दबे कुचले लोग हैं उनकी आवाज़ उठाते हैं, और हमारी आवाज़ तक को जनता तक पहुंचाना, सरकार तक पहुंचाना, बड़े बड़े ये लीडर बने बैठे जो इन तक पहुंचाना आपका काम है।
जी, बिल्कुल बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद यमन भाई हमसे बात करने के लिए। तो ये थे यमन गुड्डा और यूथ आर्मी चीफ हैं झज्जर में, लगातार जो है वो आवाज़ उठाते हैं, सोच कर देखो। तो हर उम्मीदवार, हर वोटर, जितना भी वोटर हैं हमारे झज्जर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, उनसे यमन गुड्डा का एक ही सवाल है कि सोच कर देखो वोट डालने से पहले। वोट की तारीख नज़दीक आती जा रही है और यमन गुड्डा के तेवर भी लगातार तेज होते जा रहे हैं, क्योंकि वो चाहते हैं कि जो भी वोटर है वो ऐसे ही उम्मीदवार को वोट डाले जो जिसने काम कराए हैं और सच्चाई रूप से, सच्चे रूप से वो जो है गरीबों के साथ, किसानों के साथ, मजदूरों के साथ, युवाओं के साथ जुड़ा रहना चाहता है। तो वो उम्मीदवार यमन के साथ आता है, यमन को, यमन गुड्डा को तसल्ली बख्श तरीके से जवाब देता है, तो यमन जो है एक सेकंड भी नहीं लगाएंगे उनका साथ देने के लिए। ये यमन गुड्डा का मानना है। तो लगातार ऐसी ही खास शख्सियत से हम आपको मिलवाते रहेंगे, लगातार ऐसे ही खास चेहरे को हम आपको दिखाते रहेंगे। आप भी अपने सुझाव जो है कमेंट्स के जरिए देते रहिए। वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखते रहिए SABKI KHABAR tv। बहुत बहुत धन्यवाद।